हेलो दोस्तों, हिंदी मिरर पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जो हम लेकर आए हैं, हरिशंकर प्रसाई जी द्वारा लिखा गया निंदा रस, जो कि एक निबंध है, उनके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी आपके लिए लेकर आए हैं। साथ में जो हरिशंकर परसाई हैं, इनके साहित्यिक परिचय से आपको परिचित कराएँगे। लेकिन उससे पहले हम जो इनका लिखा गया निंदा रस निबंध है, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको देंगे। चलिए, क्या है निंदा रस हरिशंकर परसाई जी के लेखन के द्वारा हम उसको देखते हैं। क्या उन्होंने लेखन के द्वारा बताया है कि निंदा रस किस प्रकार का होता है। अच्छे से इसको आप समझेंगे तो क्वेश्चंस जो इससे बनते हैं निंदा रस से, उनको आप आराम से अपने एग्ज़ाम में अप्लाई कर पाएँगे। तो निंदा रस जो इन्होंने व्यंग लिखा है, इसको थोड़ा अच्छे से आप समझिए। शुरू करते हैं। क क इन्होंने एक अन्य व्यक्ति है, उसके बारे में इन्होंने बोला है, संबोधित किया है उसको क नाम से। क कई महीने के बाद इनके पास आए थे। सुबह चाय पीकर अखबार यह देख रहे थे कि वे कौन? क वे तूफान की तरह कमरे में घुसे और साइक्लोन जैसा मुझे भुजाओं में जकड़ लिया। मुझे धृतराष्ट्र की भुजाओं में जकड़े मोम के पुतले की याद हो आई। जब धृतराष्ट्र की पकड़ में भीम का पुतला गया तो उन्होंने प्राणघाती स्नेह से उसे जकड़कर चूर कर डाला था। महाभारत की कहानी अगर आपको पता है तो जब महाभारत का युद्ध चल रहा था तो उस वक्त धृतराष्ट्र और पांडवों में जो युद्ध चल रहा था तो भीम को जो है भेजे, भीम को बुलाया था धृतराष्ट्र ने कि मैं उसको जो है प्यार करना चाहता हूँ इस तरह से। तो जो है कृष्ण जी ने मोम का पुतला भीम का वहाँ पर भेज दिया था। तो उनको मंशा पहले ही पता चल गई थी धृतराष्ट्र की, तो उन्होंने उसको क्या किया, स्नेह से जकड़कर चूर चूर कर डाला था। तो ऐसा ही कुछ महसूस किसको हुआ, जो लेखक हैं उन्हें भी इस तरह का ही महसूस हुआ कि का उनसे गले मिला, हरगिज नहीं। वह तो मैंने शरीर से मन को चुपचाप खिसका दिया, पुतला उसकी बाहों में सौंप दिया। जो लेखक हैं उन्होंने अपना जो पुतला है, जो शरीर है, उसकी बाहों में सौंप दिया, लेकिन अपने मन को उससे अलग रखा। मुझे मालूम था कि धृतराष्ट्र से मिल रहा हूँ। पिछली रात जो है एक मित्र ने बताया था, यानी कि जो दूसरे मित्र हैं उन्हें बताया गया था कि क अपनी ससुराल आया हुआ है और ग के साथ बैठकर शाम को दो तीन घंटे तुम्हारी निंदा करता रहा। तो ये जो व्यक्तियों के नाम उन्होंने रखे हैं, लेखक ने क ग इस तरह से उन्होंने नाम रखे हैं। तो ये जो का था जो इनसे मिलना आया था, किसी तीसरा व्यक्ति था ग, उसके साथ बैठकर इनकी भी वह निंदा कर रहा था। और छल का धृतराष्ट्र जब आलिंगन करे तो पुतला ही आगे बढ़ाना चाहिए, आपको उसके साथ जो है मन से नहीं मिलना चाहिए, अपना जो है शरीर ही उसको देना चाहिए। तो उन्होंने इस तरह का, जैसे वो चाल आपके साथ खेल रहे हैं वैसे ही चाल आप उनके साथ उनके साथ छल आप कर सकते हैं।
चलिए आगे देखते हैं। यह मेरा दोस्त अभिनय में पूरा है, यानी कि बिल्कुल एक्टिंग में पूरा है ये। उसके आँसू भर नहीं आए, बल्कि बाकी मिलन के हर्षोल्लास के सब चिन्ह प्रकट हो गए। वह गहरी आत्मीयता की जकड़ नैनों से झलकता झलकाता हुआ असीम स्नेह और स्नेह शक्ति वाणी से बोला। तब वह ऐसे दिखा रहा है कि वह बहुत ही प्यार करता है, बहुत ही स्नेह रखता है किसके प्रति, जिनसे वो मिलने आया है। अब वह कह रहा है कि अभी सुबह गाड़ी से उतरा और एकदम तुमसे मिलने चला आया, लेकिन ऐसा नहीं था, वो पहली रात ही आ चुका था। जैसे आत्मा का एक खंड दूसरे खंड से मिलने को आतुर रहता है कि जैसे एक दूसरे से मिलने के लिए हम तड़प रहे थे, मैं ऐसे ही तुमसे मिलने के लिए एकदम आ गया। आते ही झूठ बोला, कल का आया हुआ है, यह मुझे मेरे मित्र ने बता दिया था। कुछ लोग बड़े ही निर्दोष मिथ्यावादी होते हैं कि ऐसा लगता है कि वो झूठ तो बोल रहे हैं, लेकिन उन जैसा सच्चा कोई और नहीं है। वे उनकी आदत होती है, प्रकृति के वशीभूत होकर वह झूठ बोलते हैं। उनके मुख से निष्प्राय निष्प्रयोजन झूठ निकलता ही है, चाहे वे ना भी चाहें तो उनके मुँह से क्या है, बिना ही प्रयास के, बिना ही प्रयोजन के वो झूठ बोलते हैं, चाहे झूठ बोलने का रीज़न हो या ना हो, लेकिन वो झूठ बोलते हैं, वह उनकी आदत बन जाती है, यानी कि प्रकृति के वशीभूत वह हो जाते हैं। ऐसे ही रिश्तेदार हैं एक लेखक के, वे अगर मुंबई जा रहे हैं तो उनसे पूछो तो वे क्या कहेंगे, कलकत्ता जा रहे हैं, ठीक बात उनके मुँह से नहीं निकल सकती। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बताना ही नहीं चाहते वे कहाँ जा रहे हैं, तो वो जो है झूठ बोल देते हैं कि हम वहाँ जा रहे हैं और जाते वो कहीं और हैं। तो अब क्या वह बोला और ग की निंदा आरंभ कर दी। अब रात में तो वो जो का था वह गा के पास बैठकर निंदा कर रहा था लेखक की, लेकिन अब वह गा की निंदा लेखक के सामने कर रहा था। मनुष्य के लिए जो भी कर्म जगरा है वह सब गा पर आरोपित कर उसने गाढ़े काले तारकोल से उसकी तस्वीरें खींच दी, यानी कि जितनी बुराई वह उनके बारे में कर सकता था उसने की। और यह सोचकर कांप उठा कि ऐसी काली तस्वीर इसने मेरे, मेरी भी गा के सामने कल शाम में खींची होगी। कितनी ही बुराई जैसे वो गा की मेरे सामने बैठकर कर रहा है, ऐसी ही उसने मेरी बुराई गा के सामने की होगी। सुबह से बातचीत के एजेंडे में गा प्रमुख विषय था, तो वह सिर्फ गा के बारे में ही बातें करता रहा। तो जहाँ एक व्यक्ति इस तरह का व्यक्ति होता है, जब वह दूसरे व्यक्ति से मिलता है तो वहाँ भी वही बुराई करता है, फिर यहाँ वो इस तीसरे से मिलता है तो वो अब वहाँ भी यही काम करता है। तो इस तरह की कुछ उन्होंने ये खाका बनाया है। चलिए आगे देखते हैं। अद्भुत है मेरा मित्र, लेखक कह रहे हैं कि मेरा मित्र जो है अद्भुत है, उसके पास दोषों का कैटलॉग है। मैंने सोचा कि जब वह हर परिचित की निंदा कर रहा है तो क्यों मैं भी लगे हाथ अपने विरोधियों की गत इसके हाथों करा लूँ। अगर जैसे मैं अगर कुछ भी बात, तो लेखक ने ऐसा सोचा कि अगर मैं भी अपने जो विरोधी हैं एक का भी नाम अगर मैं बोलूँगा तो वह शुरू हो जाएगा। मैं विरोधियों के नाम लेता गया और वह निंदा की तलवार से उनको काटता गया। यानी कि ये लेखक एक बात बोलता था, नाम लेता था और वह शुरू हो जाता था। जैसे लकड़ी चीरने की आरा मशीन के नीचे मजदूर लकड़ी काटता है, वैसे ही कि मैंने इधर मशीन में जो है लकड़ी लगाई और उसने धड़ाधड़ उसको काट डाली। मेरे मन में गत रात्रि उस निंदक मित्र के प्रति मैल नहीं रहा। क्यों नहीं रहा? दोनों एक हो गए हैं हम। क्योंकि तीन चार घंटे बाद जब वह विदा हुआ तो मैंने मन में शांति और तुष्टि थी, मतलब मेरा मन शांत था और संतुष्टि थी। निंदा की ऐसी ही महिमा है, निंदकों की सी एकाग्रता, परस्पर आत्मीयता, निमग्नता भक्तों में दुर्लभ है। इसलिए संतों ने निंदकों को आँगन आँगन कुटी छवाए पास रखने की सलाह दी है। ये कहा है, जो संत हैं उन्होंने कहा है कि अपने पास एक निंदक जरूर रखिए। निंदक कैसे होते हैं? जैसे आँगन कुटी छवाए। तो यह इस तरह के होते हैं कि अगर आपके पास निंदक है तो आपको अपनी कमियों के बारे में पता चलता रहेगा और आप उनको ठीक करते रहेंगे। तो संतों ने निंदक को दूसरी तरह से पेश किया आपके सामने, लेकिन कुछ निंदक कैसे होते हैं वो सही नहीं होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं, कुछ निंदक आपके लिए बहुत अच्छे होते हैं। वही बात जो है लेखक आगे आपसे कहना चाह रहे हैं कि निंदा कुछ लोगों के लिए टॉनिक होती है। हमारी एक पड़ोसन वृद्धा बीमार थी। टॉनिक का मतलब अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो उनके अंदर जान ही नहीं आती है, अगर वो निंदा नहीं कर लेते, जब तक बुराई नहीं कर लेते हैं। ऐसे ही वो कहते हैं कि हमारी एक पड़ोसन वृद्धा जो है बीमार थी, वो एक वृद्ध थी, वो बीमार थी, उठा नहीं जाता था, लेकिन सहसा किसी ने आकर कहा कि पड़ोसी डॉक्टर साहब की लड़की किसी के साथ भाग गई है। बस चाची उठी और दो चार पड़ोसियों के यहाँ बात पता अपने व्यक्तिगत कमेंट के साथ सुनाने चली गई। उसी दिन से उनकी हालत सुधरने लगी, मतलब वो उनके अंदर जान आ गई, टॉनिक आ गया, बुराई करने को मिल गई उनको। ईर्ष्या द्वेष से प्रेरित निंदा भी होती है। कभी आप किसी से ईर्ष्या रखते हैं, द्वेष रखते हैं तो तब भी आप निंदा करते हैं, लेकिन इसमें वह मज़ा नहीं है जो मिशनरी भाव निंदा करने में आता है। निंदकों को दंड देने की ज़रूरत नहीं, खुद ही दंडित हो जाते हैं। आप चैन से सोइए और वह जलन के कारण सो नहीं पाते हैं। जो ईर्ष्या वाला निंदक होता है वह क्या करता है, वह आपसे जलता रहता है और उसका बेचैनी रहती है, जिसके कारण उसको चैन नहीं आता है। इस तरह के जो हैं ईर्ष्यालु निंदक होते हैं। अब आगे आते हैं, निंदा का जो उद्गम हीनता और कमजोरी से होता है। निंदा करके उसके अह को तुष्टि मिलती है। ज्यों कर्मशील होता जाता है त्यों निंदा की प्रवृत्ति में दिनों दिन इजाफा होता जाता है।
और इंद्र को, इंद्र से बड़ा तो कोई ईर्ष्यालु माना जाता है क्योंकि वह निठल्ला है। स्वर्ग में देवताओं के बिना उगाया अन्न महल में मिल जाते हैं। अकर्मण्यता में उन्हें अप्रतिष्ठित होने का भय बना रहता है, इसलिए कमी, कभी मनुष्य से उन्हें ईर्ष्या होने लगती है। तो यहाँ पर उन्होंने किस तरह की निंदा का वर्णन किया है कि जो अकर्मणीय मनुष्य होते हैं उनके पास काम तो कुछ होता नहीं है और वो अपना टाइम पास कैसे करते हैं, वह निंदा के द्वारा ही करते हैं। यहाँ पर उन्होंने इस तरह का ये वर्णन किया है। चलिए आगे देखते हैं। निंदा कुछ लोगों की पूंजी होती है। अब वो पूंजी किस तरह से होती है? बड़ा लंबा चौड़ा व्यापार फैलाते हैं वे इस पूंजी से कि वह जो है इधर करते हैं उधर करते हैं। तो इस तरह से क्या है, बहुत जगह वो जाकर निंदा करते हैं। कई लोगों की रिस्पेक्टेबिलिटी यानी कि प्रतिष्ठा ही दूसरों के कलंक कथाओं के परायण पर आधारित होती है। इस तरह के लोग क्या करते हैं, जो यहाँ पर उन्होंने बताया है कि जो लोग इस तरह के होते हैं कि वो अपनी इज्जत बनाने के लिए, अपने नंबर बनाने के लिए क्या करते हैं, दूसरों पर कलंक लगाते हैं, उनकी बुराई करते हैं, चाहे उनमें हो या ना हो तब भी वो ऐसा करते हैं। तो यहाँ पर लेखक का कहने का तात्पर्य यह है कि अपनी प्रतिष्ठा बनाने के लिए वे दूसरों को कलंकित करते हैं, उनके लिए मनगढ़ंत कहानियाँ गढ़ते हैं और उनकी बुराई करते हैं। अब आगे देखते हैं, आप इनके पास बैठिए और सुन लीजिए, बड़ा ख़राब ज़माना आ गया है, तुमने सुना? फला और अमुक अपने चरित्र पर आंख डालकर देखने की उन्हें फुर्सत नहीं है, लेकिन दूसरे के चरित्र में वो बातें करते हैं। फिर आगे वो कहते हैं कि चेखव की एक कहानी याद आ रही है, एक स्त्री किसी सहेली के पति की निंदा अपने पति से कर रही है, यानी कि एक जो स्त्री है वह किसी सहेली के पति की निंदा अपने पति से कर रही है। वह बड़ा ही उचक्का दगाबाज आदमी है, बेईमानी से पैसा कमाता है। कहती है मैं उस सहेली की जगह होती तो ऐसे पति को त्याग देती। लेकिन तब उसका पति उसके सामने यह रहस्य खुलता है कि वह स्वयं बेईमानी से इतना पैसा लाता है। सुनकर पति, जो पत्नी थी, स्त्री थी, वो क्या रह गई, स्तब्ध रह गई। क्या उसने पति को त्याग दिया? जी हाँ, वह दूसरे कमरे में चली गई, लेकिन उसने ऐसा कुछ नहीं किया। लेकिन दूसरों में वह दोष निकाल रही थी, लेकिन वक्त आने पर उसने ऐसा कुछ नहीं किया। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम में जो करने की क्षमता नहीं होती है वह यदि कोई दूसरा कर लेता है तो हमारे अहम को धक्का लगता है। तब भी हम क्या करते हैं, हमें में हीनता और ग्लानि आ जाती है और इन दोनों के वशीभूत होकर हम क्या करते हैं, हम उस व्यक्ति की निंदा करने लगते हैं और उससे अपने को अच्छा समझकर समझकर तुष्ट होते हैं।
ठीक है तो इस तरह से उन्होंने कई प्रकार ये निंदक के, के बताए हैं कि किस प्रकार के निंदक होते हैं और वह किस प्रकार की फिर निंदा करते हैं। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा ज़िक्र हरिशंकर परसाई ने निंदा का किया है। चलिए आगे देखते हैं और क्या बताया है। उस मित्र की मुलाकात करीब दस घंटे बाद संबंध में रहा, अब कुछ तटस्थ हो गया हूँ। तो इस प्रकार से जब लास्ट में ख़त्म हो जाते हैं सब ये निंदक बातें उनकी, तो लेखक लास्ट में सोचते हैं कि उस मित्र की मुलाकात के करीब दस बारह घंटे बाद संबंध में मेरे रहा, मतलब वो लेखक के जो मित्र थे वो चले जा चुके हैं, का जो थे, अब उनके दस दस बारह घंटे के बाद भी जो लेखक के मन में सब कुछ बातें चल रही हैं और वह कह रहे हैं कि अब मैं कुछ तटस्थ हो गया हूँ, अब कुछ अलग मुझे ख्याल आ रहे हैं उस बातों को लेकर। सुबह जब उसके साथ बैठा था तब मैं स्वयं निंदा के काला सागर में डूबता उतरता था और कलोल कर रहा था, बड़ा रस है निंदा में। लेखक ने अब सोचा कि कितना मज़ा आता है दूसरों की बुराई करने में, निंदा करने में, इसका मुझे नहीं पता था। और लास्ट में बताते हैं कि सूरदास जी ने सही कहा है कि निंदा शब्द रसाल, कि निंदा का जो रस है सबसे बड़ा रस है, शब्द रसाल सबसे बड़ा रस है। तो इस प्रकार से ये हरिशंकर परसाई जी के द्वारा जो है निंदा रस लिखा गया है और बहुत ही सुंदर उन्होंने ये व्यंग लिखा है। और मुझे लगता है कि ये जो निंदा रस मैंने आपको बताया है पसंद आया होगा। किस किस प्रकार के उन्होंने निंदक बताए हैं कि खोते हैं और वह किसके वशीभूत होकर आपकी निंदा करते हैं। वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक तो बनता है, शेयर ज़रूर कीजिए कि अगर आप शेयर करते हैं तो केयर करते हैं, और साथ में एक कमेंट ज़रूर कीजिए क्योंकि आपके कमेंट के थ्रू ही हमें पता चलता है कि आपकी क्वेरी किस तरह की है। हिंदी मिरर की तरफ से सभी यूनिवर्सिटी जितनी भी गढ़वाल की यूनिवर्सिटी तीनों एस टी एस यू है या फिर आपकी एच एन बी है या फिर आपकी यू ओ यू है, तीनों से संबंधित आपको कंटेंट दिया जाता है। तीनों यूनिवर्सिटी से अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको किस तरह का कंटेंट चाहिए। और अगर आप आज ही जुड़े हैं हिंदी मिरर से तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहें। और शेयर ज़रूर कीजिए और केयर कीजिए।